अगर आप अपने असमय सफ़ेद होते बालों से परेशान हैं या फिर आपकी बढ़ती उम्र के कारण बाल सफ़ेद हो रहे हैं, जिसकी वजह से परेशान होकर आप अपने हेयर में कलर या डाई लगाते हैं और अपने सफ़ेद बालों को छुपाते हैं, या फिर अपने बालों पर हिना एप्लीकेशन से भी आपको अपने हेयर पे वो कलर नहीं मिलता जो आप एक्चुअल में अपने बालों के लिए चाहते हैं। डाई या कलर से आपके बाल जो हैं वो ज़्यादा ब्लैक हो जाते हैं और हिना से ऑरेंजेस कलर आपके हेयर में आ जाता है, जो देखने में दोनों ही नेचुरल शाइन नहीं देते आपके हेयर को। तो आज मैं आपके साथ में हिना का एक ऐसा सब्स्टिट्यूट लेकर आई हूँ जो आपके बालों को एक बहुत ही बेहतरीन कलर देगी और नेचुरल तरीके से आपकी grey hair को रिपेयर करेगी, आपके हेयर में नेचुरल ब्लैक कलर देगी और साथ ही आपके बालों को सॉफ्ट शाइनी बनाएगी। ये रेमेडी हमने किस तरीके से रेडी की है और किस तरीके से इसका एप्लीकेशन करना है, कितने समय के लिए इसका एप्लीकेशन करना है, इस प्रोसेस के लिए आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और हाँ, अगर पहली बार आकर वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा ऐसी और अच्छी अच्छी वीडियोस आपके साथ में शेयर करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं इस प्रोसेस को। तो चलिए सबसे पहले हमें लेना है एक पैन में डेढ़ गिलास पानी। पानी हम इसी अकॉर्डिंग लेंगे जितना हमें हिना का प्रिपरेशन करना है, तो पानी आप उसी हिसाब से यहाँ पर रखिएगा। आप अपने हेयर की लेंथ के अकॉर्डिंग पानी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी लिया है। पानी को हम गर्म करेंगे गैस की फ्लेम को ऑन करके। जब पानी हल्का सा गर्म होगा तब हम इसमें ड्राई करी लीफ डालेंगे। मेरे पास यहाँ पर ड्राई करी लीफ है तो मैं इसका ही यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास फ्रेश कड़ी पत्ते हैं तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। कड़ी पत्ता हमारे बालों को प्रीमेच्योर ग्रे होने से बचाता है और साथ ही हमारे बालों को नेचुरल शाइन देता है और नेचुरल तरीके से कंडीशनिंग करता है हमारे बालों की। साथ ही ये हमारे बालों को मोटा, घना और लंबा करने में हमारी काफ़ी हद तक हेल्प करता है। दूसरा, हमें एक चम्मच मेथी दाना डालना है इसमें। मेथी दाना जो है वो हमारे बालों को बहुत ही सॉफ्ट और स्मूथ बनाता है, साथ ही हमारे बालों का जो हेयर फॉल है उसको रोकता है। तीसरा, इसमें एक चम्मच कलौंजी डालेंगे। कलौंजी जो होता है हमारे बालों की ग्रे होने की जो प्रॉब्लम है उससे काफ़ी अच्छे तरीके से प्रोटेक्ट करता है हमें और हमारे बालों को नेचुरल ब्लैक कलर देने में हमारी हेल्प करता है। साथ ही वह हमारे बालों का हेयर फॉल रोककर बालों को मजबूत बनाती है। नेक्स्ट हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच चाय पत्ती डालेंगे। चाय पत्ती भी हमारे बालों में बहुत ही अच्छी शाइन देती है, बहुत ही अच्छे से सिल्की बनाती है हमारे बालों को। साथ ही हमारे बालों पर बहुत ही अच्छे से एक नेचुरल कंडीशनर के तौर पर काम करती है। इसकी यूज से हमारे बाल बहुत ही सॉफ्ट स्मूथ होने लग जाते हैं और बालों में बहुत नेचुरल सा कलर देती है। इसको हम चार से पाँच मिनट तक अच्छे से बॉईल करेंगे। बॉईल करने के बाद इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद भी लगभग हम आधा घंटे तक इसको इसी में रहने देंगे। इनको चार से पाँच मिनट बॉईल करेंगे। जो मेथी कलौंजी हमने डाला है वो अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। चार से पाँच मिनट बाद हम अच्छे से इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस लेते हैं हीना का। हीना के लिए हमने यहाँ पर अपने बालों के अकॉर्डिंग हीना ली है। मैंने यहाँ पर चार टेबल स्पून जो है हीना ली है अपने बालों के अकॉर्डिंग। आप अपने बालों की कम या ज़्यादा लेंथ के अकॉर्डिंग यहाँ पर हीना ले सकते हैं। हीना भी हमारे बालों को बहुत ही अच्छे तरीके से कंडीशनिंग करती है, नेचुरल शाइन देती है, बालों को सॉफ्ट और स्मूथ बनाने में हमारी काफ़ी अच्छे से हेल्प करती है और बहुत ही अच्छे से नेचुरल कलर हमारे बालों को देती है। नेक्स्ट एक चम्मच हम इसमें आंवला पाउडर डालेंगे।
amla हमारे बालों का जो ब्लैक नेचुरल कलर होता है उसको बनाए रखने में हमारी काफ़ी हेल्प करता है। अगर समय से पहले सफ़ेद बाल हो रहे हैं तो ये उस प्रॉब्लम को ख़त्म करता है, हमारे बालों को जड़ से काला बनाता है। नेक्स्ट इसमें हम indigo पाउडर डालेंगे। एक टेबल स्पून हमने indigo पाउडर यहाँ पर यूज़ किया है। indigo पाउडर भी हमारे हेयर को कंडीशनिंग करने में काफ़ी हेल्प करता है हमारी, साथ ही grey hair की जो प्रॉब्लम है उसको ख़त्म करता है। ये हमारे बालों को नेचुरल ब्लैक बनाने में हमारी हेल्प करता है। आप चाहें तो सिंगल भी indigo पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। उस प्रोसेस को भी मैं आपके साथ में video शेयर कर सकती हूँ। अगर आप चाहें तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में आके बताएं कि indigo के बेस पर भी आपको अगर video देखनी है तो वो भी मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगी। जो पानी हमने ठंडा होने के लिए छोड़ा था उसको स्टेनर से स्टेन करके इसमें डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके एक साथ डालने से क्या है, henna का जो है अच्छे से स्मूथ पेस्ट बनेगा, ज़्यादा पतला भी नहीं होगा। और ज़्यादा पानी डालने से क्या होता है, लम्स भी बन जाते हैं, तो वो लम्स भी नहीं आएंगे। इसलिए थोड़ा थोड़ा करके इसमें हमें पानी डालना है, अच्छे से इसको मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद ओवरनाइट इसको सोक करने के लिए छोड़ देंगे। नेक्स्ट डे आप इसको देखेंगे कि henna पेस्ट जो है वो काफ़ी स्मूथ हो गया है और henna ने अपना जो कलर है वो भी काफ़ी अच्छे से छोड़ा है। लास्ट में हमें इसमें एक पाउच कॉफ़ी डालना है, लगभग एक चम्मच के आसपास हमें इसमें कॉफ़ी डालना है। कॉफ़ी जो होता है वो भी हमारे बालों को बहुत ही नेचुरल शाइन देती है और हमारे हेयर फॉल को रिड्यूस करती है, साथ ही हमारे बालों के टेक्सचर को सॉफ्ट स्मूथ बनाती है। आप चाहें तो henna को भिगो कर अगर ओवरनाइट नहीं रखना चाहते तो ओवरनाइट मत रखिएगा। आप इसको अगर इंस्टेंट बनाकर इंस्टेंट यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसको ओवरनाइट अपने सर पे लगाकर रख सकते हैं। अदरवाइज़ आपने अगर ओवरनाइट इसको भिगोया है तो आप दो घंटे तक अपने सिर पे लगाएं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके हेयर को देगा। तब आप दो घंटे बाद भी अपने हेयर को वॉश कर सकते हैं नॉर्मल पानी के साथ में। आप इसको अपने हेयर में जब भी लगाएं बालों को अच्छे से कॉम्ब करके लगाएं। इससे क्या है, बालों जो है, इससे क्या है आपके बाल उलझेंगे नहीं और उलझने की वजह से टूटेंगे नहीं। अच्छे से एप्लीकेशन इसका हो जाएगा आपके हेयर पे। आप इसका एप्लीकेशन अपने हेयर के थोड़ा थोड़ा पार्टीशन करके अपने हेयर की रूट्स से लेकर अपने हेयर की लेंथ तक लगाएं। अच्छे से सारे हेयर और सार अच्छे से सारी रूट्स और अच्छे से सारी रूट्स और लेंथ पर लगाएं। इसका एप्लीकेशन करने के बाद आप इसको अपने हेयर पे दो घंटे तक लगा रहने दें। दो घंटे बाद आप अपने हेयर को नॉर्मल पानी के साथ में वॉश कर लें। वॉश करने के बाद आप इसको एक दिन तक इसी तरीके से छोड़ें, किसी ऑयल का एप्लीकेशन अपने हेयर पे ना करें। उसके बाद एक दिन बाद आप अपने हेयर में ऑयल लगाएं। ऑयल लगाने के बाद आप, आप चाहें तो एक से डेढ़ घंटा ऑयल लगा रहने दे सकते हैं या फिर ओवरनाइट भी ऑयल अपने हेयर में लगा रहने दे सकते हैं। इसके बाद आप शैम्पू कर सकते हैं अपने हेयर में। अगर आपके grey hair की बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है तो ये आपके बालों को जड़ से ब्लैक करने में आपकी काफ़ी अच्छे से हेल्प करेगा। इस तरीके से henna के साथ में indigo और amla का एप्लीकेशन अपने हेयर पे करें। आपके जो ग्रे हुए हेयर आपके जो grey hair की प्रॉब्लम है ना, वो जड़ से ख़त्म होगी और आपके बालों को natural ब्लैक कलर ये देगी। हेयर को natural कलर देने में ये आपकी बहुत ही अच्छे से हेल्प करेगा। और अगर आपके हेयर बहुत ही ज़्यादा ग्रे है तो आप इसका पंद्रह दिन में एक बार ज़रूर यूज़ करें और इसी प्रोसेस के साथ में अपने हेयर पे इसका एप्लीकेशन करें। ये आपकी हेयर को बहुत ही अच्छे से smooth, soft and silky shiny बनाने में आपका काफ़ी अच्छे से हेल्प करेगी। साथ ही grey hair की प्रॉब्लम को भी काफ़ी जल्दी आपके हेयर से ख़त्म कर देगी। यहाँ पर अगर video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस रेमेडी को आप भी रेडी कीजिए, इसका एप्लीकेशन कीजिए। आपको क्या इसके रिजल्ट मिले हैं, ये एक्सपीरियंस आप मेरे साथ में कमेंट्स बॉक्स में आके शेयर कर सकते हैं। इससे क्या है, मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और अच्छी अच्छी वीडियोस आपके साथ में शेयर करने का। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में साथ वाला जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस ज़रूर कीजिएगा। इससे क्या है, आगे की जो भी रेमेडीज़ होगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाएगा। यहाँ पर मैं अपनी video को एंड करती हूँ और मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट video में। तब तक के लिए बाय बाय।